भाई और बहनों वो महा मिलावटी लोग जो महने पहले भर महने भर पहले तक मोदी हटाओ मोदी हटाओ का रागालाप रहे थे वो आज बौखलाए हुए हैं उनकी पराजय पूरे देश ने मोहर लगा दी है और उत्तरपदेश ने सबसे आगे बढ़कर इनका सारा गुणा गणित ही बिगाड़ दिया है इसलिए हर दिन उनकी गालिया बढ़ती जा रही है भाई और भेनों असल में देश इन महा मिलावटी दलों की सच्चाई पहले दिन से जानता है देश को पता है कि मोदी हटाओ का नारा तो बहाना था असल में उन्हें अपने प्रश्टाचार के पाप को छुपाना था इसलिए ये जैसे तैसे कोशिश कर रहे हैं कि देश में एक खिच्डी सरकार बन जाए ये देश में एक मजबूर सरकार चाहते थे जिसे वो अपनी जरूरत के हिसाब से ब्लैक मेल कर सके लेकिन ये नया भारत है ये आतंकियों को गर में गुश कर मारता है और जो अपने घर को अपने समाज को अपने देश को कमजोर करना चाहते हैं उन्हें अच्छी तरफ पहचानता भी है जानता भी है भाईयों और बेनों यहां उत्तर प्रदेश में सपा बसपाने जाती के आधार पर एक अउसरवादी गटबंदन करने की कोशिश की लखनों में एसी कमरे में बैठ कर उपर उपर से तो डिल हो गई लेकिन जमिन से कटे हुए ये नेता अपने कारकरताओं को ही भूल गए नतीजा ये कि सपा और बसपा के कारकरता आज भी एक दुसरे पर हमले कर रहे है साथियों दुसरी गलती सपा बसपा ने ये सोच कर की कि दोनों दलों को उनका वोट एक दुसरे को टांसफर हो जाएगा भाई और बहनों इन लोगों ने कुछ जातियों को अपना गुलाम समझ लिया था 2014 में पहली बार समझाने के बाद 2017 में दूसरी बार समझाने के बाद अब 2019 में उत्तरपदेश इन दलों को थोड़ा ठीक से समझाने जा रहा है कि जातियां आपकी गुलाम नहीं है लोग ये अच्छी तरह समझते हैं कि बोर्ट दिया जाता है विकास के लिए बोर्ट दिया जाता है देश को आगे बढ़ाने के लिए भाई और बहनों इन लोगों ने जाति के नाम पर सिरफ सत्ता हासिल की और फिर सत्ता का उप्योग अपने लिए मंगले बनाने में अपने रिष्टेदारों तक को करोड़पती अरभपती बनाने में किया है अबुआ हो या बबुआ हो इन लोगों ने गरीबों से खुद को इतना दूर कर लिया है इतना दूर कर लिया है अपने आजपास इन लोगों ने पैसे की वैपव की बाहुबल की अपने दर्बारियों की इतनी उँची दिवार खड़ी कर लिया है कि इने गरीबों का सुख दुख नजर नहीं आता बाई और बेहनों इन महा मिलावटी लोगों से अलग मैं बहुत इमानदारी से प्रयास कर रहा हूँ कि गरीब की जिन्दगी आसान हो दसकों से उसे जिन्द सुविदाओं का इंतजार था मैं उसे वो महया कराने में जुटा हूँ गरीब को पक्का गर मिले गर में बिजली का कनेक्शन हो गैस का कनेक्शन हो सौचाले हो बैंक में खाता हो उसके बच्चे का समय पर टिका करण हो उसे सस्ता इलाज मिले उसे सस्ता राचन मिले उसके धगर तक सड़क पहुँचे इन लक्षों पर हम काम कर रहे हैं साथियों मैं उन किसान परिवारों के बैंक खाते में सीजी मदद देने में भी जुटा हूँ जिनको खेती से जुड़े छोटे छोटे खर्ज के लिए कर्ज लेना पड़ता था साथियों एक तरफ आपका ये सेवक देश की बेटियों को ससक्त करने में जुटा है ये महा मिलावटी भोट के लिए बेटियों का अपमान करते है मुस्लिम बेहनों को तीन तलाग के नक्ष से मुक्ति दिलाने का बीड़ा भी हमारी सरकार ने उठाया लेकिन इन महा मिलावटी लोगों ने मिलकर मुस्लिम बेहन बेटियों को इनसाफ मिलने में रोडे अठकाए सरकार चाहती है कि मुस्लिम महिलाओं को उनकी भावणाओं के मुताबिक उनकी आस्ता के दायरे में ही तीन तलाग के खिलाप आवाज उठाने का अधिकार मिले लेकिन ये महा मिलावटी दाल ऐसा भी होने नहीं दे रहे इन लोगों का रवया क्या है ये यहां महा मिलावट वाले उमीदवार में भी नजर आता है सपा बस्पा ने यहां से ऐसे उमीदवार को टिकर दिया है जो बलवातकार के आरोप में बगोड़ा है समाजवादी पार्टी का तो इतिहास यूपी के लोग जानते है लेकिन बहन जी क्या आप ऐसे उमीदवारों के लिए फोट मांगेगी भाई और बहनों सपा के समाए यूपी में बेटियों की क्या सिती थी ये सब जानते हैं लेकिन बहन जी महिला सुरक्षा को लेकर आपका वर्ताव भी अब सवालों के गेरे में है कुछ दिन पहले राजस्तान के अलवर में एक दलीत बेटी के साथ गैंग रेप किया गया था वहाँ बहन जी के समर्थन से कॉंग्रेस की सरकार चल रही है कॉंग्रेस की सरकार ने चुनाव को देखते हुए उस दलीत बेटी के साथ हुए इस राजसेसी अपरात को चीपाने की कोशिश की बहन जी सब जानती है लेकिन कॉंग्रेस सरकार से समर्थन वापिस लेने के बजाए वो मोदी को गालिया देने में जुटी है दलीत बीटिया के साथ बहन जी का रवया बताता है कि ये महा मिलावटी अपने स्वार्थ के लिए किसी को भी दोखा दे सकते हैं भाई और बहनों महिला हितों महिला सुरक्षा के लिए हमारी सरकार प्रतिबद्ध है आज़ादी के दियास में पहली बार बलातकार रेप किस में फासी की सजा का प्रावदान इसी चौकिदार ने किया है मैं यहां की महिलाओं को पूरी पुर्वान चलो की महिलाओं को विशेज आगर करूगा कि वो ऐसे महिला विरोधी दलों के खिलाब पूरी ताकत से मद्दान करें महिलाओं की गरिमा उनकी मर्यादा उनके हीतों के लिए मतदान करें कमल के निशान पर बटन दबाने का मतलब है बलातकारियों को फांसी की सजा कमल के निशान पर बटन दबाने का मतलब है गर गर सवचा रहे गर में पानी की सुविदा साथियों मैं आने के लिए रास्ते में था तो पता चला कि बहन जी ने पस्चि मंगाल को लेकर मुझ पर निशाना सादा है चुनाव आयोक को भी आडे हाथों लिया है मैं तो सोच रहा था कि जिस तरह ममता दिदी वहाँ पर यूपी बिहार पुरवान चल के लोगों पर निशाना साद रही है उन्हें बाहरी बता कर अपनी राजनिती कर रही है बहन मायावती इस पर ममता दिदी को जरूर कुछ खरी खोटी सुनाएगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि उनको आपकी चिंता नहीं है उनको तो कुरसी का खेल खेलना है साथियों यहाँ यूपी में सभा के बाद मैं आज फिर एक बार बंगाल जाने वाला हूँ बंगाल की मुख्यमंत्री लोग तंत्र के द्वारा चुनी हुई मुख्यमंत्री बारत के बंजाराण बारत के लोग तंत्रा एक तो तीस करोर देश वाज़ों के अजिरवाद से मोदी जो प्रदान मंत्री चुना गया है उसको बंगाल की मुख्यमंत्री अपना प्रदान मंत्री नहीं मानती है वो पाकिस्तान के प्रदान मंत्री को तो प्रदान मंत्री मानती है लेकिन हिंदुस्तान के प्रदान मंत्री को प्रदान मंत्री नहीं मानती है और भायो बेनो आज जब मैं बंगाल जा रहा हूँ तो देश वाजियों को याद दिलाता हूँ मुझे आज है कुछ महिना पहले जब पस्चिमी मिदनापूर में मेरी रेली थी तो किस तरह की आरा जगता वहां के टीमसी द्वारा फैलाई गई थी इसके बात बंगाल में ठाकुर नगर में मेरी सभा थी तो ये हालत कर दी गई थी कि मुझे अपना संभोधर बीच में छोड़ कर मंच से हट जाना पड़ा था कुछ दिन पहले कुछ बिहार में मेरी रेली के लिया जहां मंच बनना था वही पर दी दी ने अपनी पार्टी का बड़ा सा मंच बनवा दिया था ये सब सत्ता के नशे में लोग तंत्र विरोधी मांच जिकता में दीदी आप करती रही हो दीदी का रविया तो मैं बहुत दिन से देख रहा हूँ अब पुरा देश भी देख रहा है आज शाम को कोल करता मैं दमदम में भी मेरी रेली है देखते हैं दीदी ये रेली होने देती है या नहीं उसका चले तो वहां हमारे हेलिकॉप्टर को उतरने भी नहीं देगी साथियों टी-े-म-सी के गुंडों की ये दादा गिरी परसो राज भी देखने को मिली परसो कोल कता में भाई अमिच साह के रोड़ शो के दोरान पी-े-म-सी के गुंडों ने इस्वर चंद्रफित्या सागर की मुर्ति को तोड़ दिया ऐसा करने वालों को कथोर से कथोर सजाद दी जानी चाहिए वही मैं ये भी कहना चाहूंगा कि इस्वर चंद्रफित्या सागर जी के वीजन के लिए सबर्पित हमारी सरकार उसी जगह पर पंच धातु की एक भव्यम मुर्ति की स्थापना करेगी और टु-े-म-सी के गुंडों को जवाब देंगी इस्वर चंद्रफित्या सागर मात्र बंगाल की नहीं बलकि भारत की महान विभूती है वो महान समाच सुधारक सिख्षा सात्री नहीं बलकि गरीबों और दलिक और दलितों के सवरक्षक पुई थे महिलाओं के अधिकारों के लिए उन्होंने उस दोर में आवाज उठाई थी उन्होंने मानवता के सेवा के लिए जो किया है उसके हम सभी रणी है हमारी सरकार देश की ऐसी ही विभोतियों की पिर्णा से देश को नहीं उचाई पर ले जाने का काम कर रही है भाजपास सरकार के तो मुल में बंगाल की संस्कृति बक्ती है वेज से विवेकानन तक और नेताजी सुवाज तंद्र बोत से लेकर दक्तर शामा प्रसाद मुखर जित तक हमारे चिंतन मनन को बंगाल की उर्जा ने ही प्रभावित किया है भाई और भेरों 21 सदी में देश को एक बुलन होसले वाली पूर्ण बहमत वाली सरकार चाहिए मजबुत सरकार ही जाए जवान जाए किसान के नारे को साकार कर सकती है मजबुत सरकार से ही एक विशित भारत का सपना सच हो सकता है मजबुत सरकार ही पुरवान चाल और पुर्वित भारत का विकास भी कर सकती है यही कारण है किस पूरे छेत्र को हमने विशेश प्रात्विक्ता दी है रेल हो रोड हो गंगाज़ी पर बना जलमार्ग हो इस पूरे छेत्र का काया कल्प हो रहा है इससे यहां उद्योगों के लिए उद्योगों के लिए उद्ययमों के लिए रोजगार के नहे अवसर बणने वाले हैं साथियों इस बार गोशी को पिछली बार का रेकॉर्ड तोड़ना है एक एक बुद्पर कमल खिलाना है आपका हर वोट सीधे सीधा मोधी के खाते में जाएगा आप इतनी बड़ी तादाद में आजिर्वास देने के लिए आए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद के बारत माता है Колarry Bono खिलाना है भारत माता की भारत में बहुत दिलाना है भारत माता है वोट्पर की टतुत